तो दोस्तों आज के समय में जो है credit कार्ड का इतना डिमांड हो गया है कि हर कोई ना कोई इसका यूज करता है और आप भी जो है कभी ना कभी इसको ज़रूर यूज किए होंगे। अगर आप इसको यूज नहीं किए तो आपके मन में ज़रूर सवाल होगा कि मेरे पास भी credit कार्ड रहा था, या तो आप credit कार्ड लेने के लिए सोच रहे होंगे। तो दोस्तों credit कार्ड अगर आप यूज कर रहे हैं या तो आप लेने के लिए सोच रहे हैं, तो दोस्तों जानना आपको ये ज़रूरी है कि अगर आपका credit कार्ड कभी ना कभी आपको बाय चांस भविष्य में बंद करना पड़ जाए तो दोस्तों credit कार्ड को जो है बंद करने से पहले आपको क्या क्या करना जरूरी है जिससे कि आपको यहाँ पे लॉसेस में ना पड़े आप, ठीक है, आपको यहाँ पे कोई नुकसान ना हो। तो दोस्तों मैं इस Video में आपको पूरा डिटेल में आपको बात करने वाला हूँ कि अगर आपको जो credit कार्ड कभी ना कभी बंद करने की ज़रूरत पड़ जाए तो आपको क्या क्या करना होगा और क्या चीज़ नहीं करना है जिससे कि आप यहाँ पे लॉसेस में ना पड़े। तो दोस्तों चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन घंटा प्रेस कर लेना, ठीक है। तो चलिए दोस्तों Video को शुरू करते हैं। तो दोस्तों आज के समय में जो है credit कार्ड का इतना डिमांड है कि हर कोई ना कोई इसका यूज करता है, चाहे वो जॉब करता हो या तो स्टूडेंट हो, ठीक है, हर कोई ना कोई credit कार्ड यूज करता है। और जिसके पास credit कार्ड नहीं भी है वो भी credit कार्ड लेने के लिए सोच रहा है। तो दोस्तों आपको credit कार्ड यूज करने से पहले अगर आप यूज करना तो बढ़िया वाली बात है, और आप लेने के लिए भी सोच रहे हैं तो वो भी अच्छा वाली बात है, ठीक है। लेकिन आपको ये भी जानना जरूरी है कि अगर आपको credit कार्ड कभी ना कभी बंद करने की समस्या आ जाए, वैसा सिचुएशन आ जाए कि आपको credit कार्ड बंद करना ही है, तो दोस्तों आपको बंद करने से पहले आपको ये जो जानकारी है आपको जरूर लेना चाहिए, ठीक है। क्योंकि अगर आप इस जानकारी को जान लेते हैं, आप समझ लेते हैं, तो दोस्तों अगर आप कभी भी credit कार्ड को बंद करेंगे, ठीक है, उसको बंद करना चाहते हैं, बंद करेंगे तो आपको यहाँ पे भविष्य में कोई भी लॉसेस नहीं होगा और कोई भी प्रॉब्लम नहीं होगा। तो सबसे पहले तो यहाँ पे पहला पॉइंट आता है कि अगर आपको credit कार्ड को बंद ही करना है, ठीक है, तो दोस्तों credit कार्ड बंद करने से पहले आपने उससे जो भी सामान लिया है, ठीक है, चाहे वो एक रुपया का सामान हो या तो पचास पैसे का सामान हो, आपको उसका पूरा जो बिल है पूरा आपको क्लोज कर देना है, ठीक है, यानी उसको पूरा जीरो कर देना है। आपने जितना भी सामान लिया होगा उसको पूरा जीरो क्लोज कर देना है, ठीक है। क्योंकि अगर आपके कार्ड में जो कुछ बकाया राशि होता है, चाहे वो एक रुपया हो या तो पचास पैसा हो या तो दस हजार रुपया हो, और आप बंद कराने के लिए जाते हैं तो आपका कार्ड बंद नहीं किया जाएगा, ठीक है, चाहे वो कुछ भी रुपया हो, चाहे वो पचास पैसा ही क्यों ना हो, उसको आप पेमेंट करके अपना credit कार्ड को जो है बंद करा सकते हैं। और दूसरा जो पॉइंट है दोस्तों, आपको जो अपने कार्ड में जितना भी रिवॉर्ड पॉइंट मिला है उसको आपको यहाँ पे रिडीम कर लेना है, ठीक है, क्योंकि जब आप कभी ना कभी credit कार्ड से स्पेंड किए होंगे, सामान लिए होंगे, तो उसमें आपको यहाँ पे रिवॉर्ड पॉइंट मिला होगा, उसको आपको यहाँ पे रिडीम कर लेना, क्योंकि जल्दबाजी में जो है कार्ड को बंद करने के चक्कर में रिवॉर्ड पॉइंट भी भूल जाते हैं, ठीक है, जो कि आपको लॉसेस का सामना करना पड़ता है। तो आपको ये पहले आपको ध्यान देना है, अगर आपके कार्ड में जितना भी रिवॉर्ड पॉइंट है उसको पहले आपको बंद करने से पहले उसको रिडीम कर लेना चाहिए। और तीसरा जो पॉइंट है दोस्तों, आपको कार्ड को बंद करने से पहले स्टैंडिंग ट्रांजैक्शन चेक कर लेना है, ठीक है, क्योंकि दोस्तों कई लोग जो है अपने credit कार्ड पे रिकरिंग पेमेंट्स की स्टैंडिंग ट्रांजैक्शन लगा देते हैं, जैसे कि insurance premium, OTT monthly charge या कोई और चार्ज भी जो है अपने कार्ड पे जो है उसको लगा देते हैं। तो आपको कार्ड को बंद कराने से पहले, इसको क्लोज कराने से पहले आपको ये चेक कर लेना है कि आपके जो है कार्ड पे कोई ट्रांजैक्शन तो नहीं लगा है। अगर आपके कार्ड पे जो स्टैंडिंग ट्रांजैक्शन लगा हुआ रहता है और आप अपना कार्ड को जो है ब्लॉक कर देते हैं, यानी बंद कर देते हैं दोस्तों, तब आपका जो है जैसे कि इंश्योरेंस प्रीमियम का पैसा नहीं कटेगा, साथ ही जो भी आपने चार्जेस लगाया वो भी पैसा नहीं कटेगा, जिससे कि अगर आपका इंश्योरेंस प्रीमियम रुकती है तो आपको यहाँ पे पॉलिसी का खतरा बढ़ सकता है। तो आपको ये ध्यान रखना है, ठीक है। सबसे पहले तो आपको ये चेक करा लेना है कि आपके कार्ड में जो है कोई स्टैंडिंग ट्रांजैक्शन तो नहीं लगा है। उसके बाद दोस्तों चौथा पॉइंट ये है कि आपको बैंक में कॉल करना पड़ेगा, ठीक है। यानी आपका जिस भी बैंक में credit कार्ड है, जिस भी बैंक का credit कार्ड है, उस बैंक मैनेजर से आपको बात करना पड़ेगा और उसको बताना होगा कि मुझे ये credit कार्ड जो है बंद करना है, ठीक है। तो बैंक वाला यहाँ पे कुछ रीजन पूछेगा आपको बंद करने के लिए, क्या रीजन हो सकता है। तो हो सकता है कि आपको यहाँ पे ईमेल पे कार्ड का जो है कट करके, यानी कार्ड को कैंची से कट करके फोटो भी मांग सकता है। तो आपको यहाँ पे जो है सबसे पहले बैंक को कंफर्म करके कार्ड को कट करके फोटो वगैरह जो भी मांग रहा है उसको दे देना है, ठीक है। उसके बाद दोस्तों लास्ट पॉइंट ये है कि आपको कार्ड को बंद करने के बाद आपको कार्ड को जो है तिरछा काटना है, ठीक है। क्योंकि अगर आप ऐसा नहीं करते और आपको यहाँ पे कार्ड किसी गलत आदमी के पास चला जाता है तो उससे यहाँ पे जो है कुछ यहाँ पे बहुत सी जो है जानकारियाँ चुराई जा सकती है और आपके साथ फ्रॉड भी हो सकता है, ठीक है। तो आप यहाँ पे कोशिश करें कार्ड बंद होने के बाद आपको यहाँ पे कार्ड को जो है काट करके जो है फेंकना है और डस्टबिन में नहीं डालना, ठीक है। पूरा कार्ड को उठ के करके आपको फेंकना है ताकि आपके साथ कोई स्कैम ना हो। तो दोस्तों ये सब आपको पॉइंट आपको ध्यान देना है अगर आप कार्ड को बंद कराना चाहते हैं तो सबसे पहले तो मैंने आपको पॉइंट बाय पॉइंट आपको बता दिया हूँ, ठीक है। तो आई होप ये Video आपको पसंद आया होगा। अगर पसंद आया Video को प्लीज लाइक कर देना, चैनल पर नए तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन घंटा प्रेस कर लेना, ठीक है। तो चलिए दोस्तों मिलते हैं किसी नेक्स्ट Video में, तब तक के लिए जय हिंद, वंदे मातरम।